नवशकर दोस्तों स्वागत करता हूँ आपके अपनी शेनल आड़ो के स्ट्राइम है मैं हूँ आपका दोस्त अमन साड़ा और ले के आऊँ आज आपके लिए गजब गजब की नियूस तो आश्या करूँ आच्छी आपको ये डेली डोस पसंद आईगी अगर आप देखना भूल गया है तो नीचे आईए अमने लिंक प्रवाइट करके देखिए और बताई कि इसा लगा अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक को शेयर करना मत भूलेगा यहाँ पर बात करना है अचके सबसे पहले डेली डोस गी तो यहाँ आ रही है Samsung Galaxy A50s से और यहाँ पर आप जानते हाली में आपने इसकी कुछ डीटेल शेयर की दी अब यह दिखा है N22 बेंचमार्क पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसका प्रोसेसर देखने मिल रहा है जो की है Exynos 9610 यहाँ पर मायली G72 आपको GPU मिल रहा है 4GB RAM 14GB internal storage मिल रही है Full HD plus resolution मिल रहा है इसको और आप देख सकते हैं और यहाँ पर यह चल रहा है Android 9Pi पर यहाँ पर कुछ और डीटल सामने आई है अब देखते हैं किस प्रकार से यह नया Galaxy A50s देखने मिलता है क्या लुक होते हैं क्या ओवरॉर फीचर निकल गयाते हैं और किस प्राइसिंग में sellout होता है तो आप देख क्या सोचते हैं और क्या आपको यह फीचर पसंद आए कि नहा है कमेंट कीजिए और बताइए बात करें अगली डेडी डॉस की तो यह आ रही है मीडिया डेक की दरह से और यह नोंने अन्विल कर दिया है नया dedicated AI processor unit यह बनाया गया है IoT products के लिए यहां में बात करें इसका नाम की तो यह है i700 और यहां पर आपको मिल दाते हैं कुछ इस प्रकार से future और अलगर आप future देखने की तो बहुत ही तगड़ा है यहां पर बात करें और चीज़ों की तो यहां पर इनके साथ साथ आपको मिलता है 32 megapixel का single camera या फिर आपको मिल दाएगा 24 plus 16 megapixel का dual camera यहां पर बात करें और चीज़ों की तो यहां कंपनी का के नहीं कि आपको super fast image recognition मिलता है वो भी 30 fps पर यहां पर आपको zero latency मिलती है जो कि एक पूर अच्छी चीज़ है यहां पर आपको मिल दाती है 40 bit raw 10 bit YUV processing यहां पर बात करें और चुझा की तो यहां आपको Bluetooth 5.0 मिल दाता है Wi-Fi मिल दाता है यहां पर आपको 4x4 MIMO और यहां पर आपको triband carrier भी मिल दाता है तो यहां पर अगर देखा जाए तो जो आने वाले IoT products ह हैं वो बहुत ही तगड़ा होने वाले हैं और लग रहा है कि कुछ तगड़ा हो सकता ही कि आने वाले टाइम में आपको देखने हो मिल दा है तो बता ही क्या सोचते हैं और क्या आप बेचाहिए कि जो आने वाला IoT product हो वो इसी processor unit के साथ आ है ताकि आप यूज कर सकें तो comment क बताईए पात करें अगली डेरी डाउस के यहां आ रही है HMD Global के Nokia 9 Peerview से और यहां पर आप जानते हैं बहुत टाइम से यह tease कर रहे थे आप यह फाइनली अन्विल हो चुका है इंडिया के अंदर यहां पर और और फीचर तो सब जानते ही थे परन्तु बात थी कि क्या इ 999 का जी हां इतनी कोस्ट रखी है यह आपको Flipkart पर मिल दाएगा और आपको बहुत सारे offers भी देखनों मिलेंगे तो बताई क्या सोचते हैं और क्या आप इस पांच केमरे वाले स्मार्टफोन को लेना पसंद करेंगे तो कमेंट चीजिए और बताईए बात करें अगली ड अगर आपको लेंग्विज समझ नहीं आ रही यह जिरी से ट्रांसलेट करतेगा और आपको बता देगा वहां क्या लिखा है तो बताईए क्या आपको यह अपडेट पसंद आए कि नहीं कमेंट कीजिए और बताईए बात करें अगली डेली डॉस गीजिए यह आ रही है सो दूसरी साइड पर आपको फिंगर प्रिंट सेंसर वॉल्यूम रोकर्स मिल रहा है और यहां पर आप देखेंगे फ्रंट लुक कुछ इस प्रकार से देखने में लगा उपर की जो ठिकने से वह बहुत जादा है बहुत मोटी बैजल मिल रही है उपर की तरफ यहां पर बा दाई है बात करें अगली डेली डावजी जो यहां आ रही है सेंसंग गलेक्सी नोट 10 5G मॉडल से और यहां पर मालू पढ़ाई कि यह जो टॉप मॉडल है इसके अंदर आपको मिलेगा वन ठेराबाइट की स्टोरेज यहां पर आपको 12GB रैम मिलेगी और यह सेरमिक बैक के साथ आएगा यहां पर बात करें और चुझो की तो यहां पर एकोर रिपोर्ट सामने आई है और वो बता दिये कि कुछ इस प्रकार से आपको सेंसंग गलेक्सी नोट 10 देखनो मिलेगा जी हां यह ब्लैक कलर में देखनो मिल रहा है यहां पर आपको चार केमरा मिल रहा ह है और और यहां लग रहा है कि कुछ जादे ही आपका एंजोइमेंट दगड़ा होने वाला है तो आप बता ही क्या सोचते हैं और क्या आपको यह लुक और फ्यूचर पसंद आए कि ने आए कमेंट चीजे और बताइए बात करें अगली डेली ड़ी यारी एक रिपोर्ट स और देखते हैं यह आईफोन किस प्रकार साते हैं कित्ती बड़ी नोस देखने मिलती हैं और और क्या फीचर होते हैं और इसे पर्चेस करने के लिए इस बार क्या के सेल करना पड़ता है या फिर आईफोन इस बार सस्ते मिलते हैं तो आब देख क्या सोचते हैं और क्या आ तो अगर आप भी यूज़ करते हैं 500 तो अपडेट कीजिए और Apple CarPlay के मज़े लीजिए साथ ये साथ बताइए कैसा आपका ओरल एक्सप्रियेंस है इस XVV500 के साथ बात करें अगली और फाने डेली डाल्स के यार ये होंडा कंपनी की दरस और तो यहां पर इन्होंने अन्विल कर दिया है नई ट्रिम को और यहां आपको देखने मिलेगी इनकी WRV के अंदर यहां पर बात करें यह तो यहां पर आपको फ्रंट फॉग लेंगे वह RVM मिल दाएंगे, gun metal finish में आपको R16 multi-spoke alloy wheel मिल दाता है, chrome door handles मिल दाते है, rear micro antenna मिल दाता है, यहां पर बात करें इंटियर की तो यहां कमनी ने बताए कि black and silver अप होलो इस्ट्री में देखनो मिलेगा, यहां पर आता है यह advanced comfortable features के साथ, और यहां पर आपको मिल दाता है 17.7 सेंटिमीटर का advanced touch screen infotainment system जो आता है AVN के साथ, यहां पर आपको steering mounted controls मिल दाएंगे, यहां पर आपको HFT भी मिल दाएगा, audio, voice command, cruise control, automatic climate control, one push start and stroke भी आपको मिल दाएगा, जो illuminate होगा red and white color में, यहां पर बात करें pricing की, तो pricing भी आप देख सहते हैं, कुछ इस प्रकार से हैं, और यहां पर आप देख सहते हैं, वी आपको पढ़ रहा है 9,95,000 का, तो बताएगे क्या आप इस नई trim को लेना पसंद करेंगे, तो comment कीजिए और पताएगे कैसे लगा अचका daily dose, अगर अच्छ लगा है तो वीडियो को like और share करना मत बूलेगा, चैनल को subscribe करना मत लाइए और हो सके तो donate कीजिए, मिल तो मैं आप साथ के लिए वीडियो में, आज के लिए इतना ही था, मैं था आपका दोस्ता मन साड़ा, भारत मता की, जयए